हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं केंद्रीय विद्युत अनुसंधान संस्थान सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से ITI, Diploma और बीटेक पास के लिए यहाँ पे परमानेंट भर्ती का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है। कौन-कौन से लोग अप्लाई कर सकते हैं, एज लिमिट वगैरह क्या रखा गया, कितना सैलरी दिया जाएगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सारा कुछ कवर करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। इसका एडवर्टाइजमेंट अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट के ऑफिशियल वेबसाइट पे आके वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ से भी इसका एडवर्टाइजमेंट को ईजिली डाउनलोड करके देख सकते हैं। जितने भी न्यू मेंबर है सभी को ग्रुप टू में ज्वाइन करना है, क्योंकि ग्रुप वन जो है ऑलरेडी फुल है। तो जितने न्यू मेंबर आएंगे सभी से रिक्वेस्ट है कि ग्रुप टू को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। और सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा जो vacancy ITI pass out candidate के लिए यहाँ पे परमानेंट के तौर पे लाई गई है और क्या क्या आपको बेनिफिट फैसिलिटी मिलेगा इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे चलते हैं और सारा डिटेल देखने देखते हैं। अभी हम इसका official site central power research institute के ऑफिशियल साइट पे विजिटेड हूँ और यहाँ पे सारा इन्फॉर्मेशन आपको ऑलरेडी दे दिया गया है एडवर्टाइजमेंट के माध्यम से। आप यहाँ से भी डाउनलोड कर करके देख सकते हैं, नहीं तो पहले मैंने आपको सारे डिटेल दे दिया। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप लोग अभी तक चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो फटाफट कर दीजिएगा, ताकि ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट ITI, Diploma और बीटेक के रिगार्डिंग आपको हमारे चैनल पे दी जाती है। चाहे वो रेलवे का अप्रेंटिसशिप हो, डीआरडीओ का, आईओसीएल, इसरो, तमाम तरह के ऑल ओवर इंडिया में जितने भी अप्रेंटिसशिप रिलीज की जाती है सारा का अपडेट आपको हम सबसे पहले देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे केंद्रीय विद्युत अनुसंधान संस्थान सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट की तरफ से रिक्वायरमेंट का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया। अगर वहीं नोटिफिकेशन को रिलीज करके हम आगे बढ़ते हैं तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, डिटेल से हम बात करें यहाँ पे तो टोटल आपको पांच यहाँ पे सीरियल नंबर तक देखने को मिल रहा है, जिसमें आपका name of the post, unreserved S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस में टोटल वैकेंसी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे तो इंजीनियरिंग ऑफिसर ग्रेड का है, जिसमें टोटल वैकेंसी ट्वेंटी है, बीस है। उसके बाद हम साइंटिफिक इंजीनियरिंग असिस्टेंट को देखेंगे तो सात है। हम ऐसे ITI वालों जो वैकेंसी उस पर ज़्यादा कवर करके चलेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा ऑडियंस हमारे पास ITI और Diploma कैंडिडेट के हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं टेक्नीशियन ग्रेड वन का, जिसमें पंद्रह वैकेंसी रिलीज किया गया है। उसके बाद देखेंगे असिस्टेंट ग्रेड टू पे, जिसमें आपका सोलह वैकेंसी है, और फाइनल एमटीएस में जिसमें सात वैकेंसी रिलीज किया गया है। स्क्रॉल करके हम नीचे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको क्या क्या बताया गया, कैसे आपको फॉर्म अप्लाई करना वो भी हम सारे डिटेल आज के वीडियो में देने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं कि फॉर्म आपका कब से अप्लाई होना शुरू होगा, तो एक ग्यारह दो हज़ार बाईस के डेट से फॉर्म आपका ऑनलाइन अप्लाई होना शुरू हो जाएगा। इसका लिंक एक्टिव कर दिया जाएगा। अगर आप बहुत ज़्यादा कमेंट करोगे तो हम इसके ऊपर भी आपको सेपरेट वीडियो जरूर से जरूर देने की कोशिश करेंगे।
अगर आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले बताया गया कि इंजीनियरिंग ग्रेड ऑफिसर में, जिसमें आपको फर्स्ट क्लास बैचलर डिग्री होना चाहिए, बीटेक होना चाहिए, फर्स्ट क्लास मतलब आपका 60% से ऊपर। और यहाँ पे अपर एज लिमिट का बात करें तो 30 साल आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको गेट स्कोर मांगा गया है, ठीक है। ITI वाले टेंशन मत लीजिए, हम आपके रिक्वायरमेंट वाले पोर्शन पे भी आते हैं। उसके बाद बात करते हैं साइंटिफिक असिस्टेंट, जिसमें अगर हम कवर करते हैं तो बीएससी इन केमिस्ट्री होना चाहिए और एज लिमिट हाईएस्ट आपका 35 यहाँ पे देखने को मिल रहा। और यहाँ पे बोला गया है कि five year post experience in handling और यहाँ पे इक्विपमेंट सच एज गैस, इन तमाम तरह में आपको पाँच साल का एक्सपीरियंस यहाँ पे देखने को आ, मांगा है। नेक्स्ट अगर बात करते हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंट से, जिसमें आपको तीन साल का Diploma होना चाहिए। किसमें होना चाहिए? इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग और मैकेनिकल इंजीनियरिंग। अगर इसमें आप तीन साल का रेगुलर कोर्स किए हो Diploma के तौर पर तो आप इसके लिए एलिजिबल हो। यहाँ भी आपको सेम पाँच साल का पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस आपको मांगा गया है, ठीक है। पाँच साल का अगर नहीं है तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। आप चलते हैं नेक्स्ट आपका टेक्नीशियन ग्रेड, जिसका आप सभी का इंतजार कर रहे थे अभी तक। तो टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट में देखिए ITI trade certificate in electrician trade. तो इलेक्ट्रीशियन का अगर आपके पास ITI का सर्टिफिकेट है तो आप इसके लिए इजीली अप्लाई कर सकते हो। आ, उसके बाद आपको बताया गया है कि यहाँ पे ex tenth standard S S L C with two year I T I electrician trade certificate, मतलब दो साल का आपको फुल कोर्स होना चाहिए और मैक्सिमम एज लिमिट 28 साल का यहाँ पे दिया गया है। वहीं अगर असिस्टेंट ग्रेड टू का भी देखेंगे तो इसमें आपको B A, B S C, B com, B B A, उसके बाद B B M with first class मांगा गया है, जिसमें आपको तीस सीट रखा गया है। एम टी एस का बात करते हैं तो ये आपका एक्स सर्विसमैन के लिए है, जिसके आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, ये इन सभी को यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा तो जो टेंथ पास के हैं, ठीक है। तो ये सारा वैकेंसी का डिटेल आप लोगों ने यहाँ पे देख लिया। और अगर बात करें तो the upper age limit is the as on the last date of prescribe from the registration of online application 21 नवंबर से पहले आप सभी को इसका फॉर्म जो है अप्लाई कर देना है। बात करें कि आपका सिलेक्शन वगैरह कैसे होगा, हम सारा कुछ आपको बताएंगे। सैलरी वगैरह आप देख सकते हो यहाँ पे कि कौन से लेवल पे कौन सा आपको ग्रेड पे यहाँ पे देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा अगर हम बात करें टेक्नीशियन में, तो टेक्नीशियन में आपको देखिए उन्नीस हज़ार नौ सौ से आपका तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपका ग्रेड पे रहेगा, ठीक है। ये आपका सैलरी रेंज है, ग्रेड पे तो आपका अलग है, तो जिसमें आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ से स्टार्ट होकर तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपका रहेगा। लेवल टू के तहत आपका सैलरी में इंक्रीमेंट होगा। बात करें आपका सिलेक्शन कैसे किया जाएगा, तो सिलेक्शन के आधार पर आप देख सकते हो कि the eligible candidate will be called for document computer based MCQ test and trade test. उसके बाद आपको final selection will be based on their performance in the MCQ test subject to qualifying in the trade test. देखिए पहले आपको सीबीटी के लिए बुलाया जाएगा, जब आप सीबीटी क्वालिफाई कर लेंगे तो आपको ट्रेड का टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से जिस ट्रेड से आप ITI की है उस ट्रेड का टेस्ट होगा उसमें आपको वहाँ पे भी क्वालिफाई करना होगा। Trade test will be go no go basis on the candidate who qualify in the trade test empanelled shall be done based on MCQ test merit qualify. तो उसके आधार पे आपका मेरिट जो यहाँ पे बनेगा वो सारा कुछ आपको यहाँ पे बात करें तो ये मैंडेटरी रखा गया है, वो भी आपको यहाँ पे बोला गया है मैंडेटरी फॉर सेलेक्ट टेस्ट में आपको क्वालिफाई होना होगा तो ही आप जाके इसके लिए मेरिट में आपका नाम आएगा। ये सारा कुछ आपको बता दिया, मैंडेटरी है क्वालिफाई होना, तो ठीक है। बाकी आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे सारा का यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया मेंशन किया गया है कि क्या है और क्या नहीं, आपको क्या ग्रेड पे मिलेगा, क्या क्या आपको यहाँ जो है फैसिलिटी दिया जाएगा कंपनी की तरफ से, सारा कुछ आपको यहाँ पे मेंशन किया गया है। तो आई होप जो भी वीडियो में एक बेसिक नॉलेज होना चाहिए वो सभी हम आपको दे चुके हैं। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा। रेलवे का का फॉर्म अभी तक नहीं भरे हैं तो फटाफट भर दीजिए। छः हज़ार पाँच सौ पे ऑनलाइन रिक्रूटमेंट निकाला गया है जिसका आवेदन का लिंक जो है अभी एक्टिव है और लास्ट डेट आपका 29 तक रखा गया, 29 अक्टूबर तक ईस्टर्न रेलवे का। तो फटाफट फॉर्म फिलअप कर दीजिएगा। और फॉर्म भरने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मिलेंगे हम आपसे नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।